नमस्कार, आइए आज बनाते हैं KELE KE CHILKE KI SABJI अचार मसालों के साथ। इसके लिए धो के तीन साफ सुथरे केले के छिलके ले लीजिए। छिलके के आगे और पीछे के हिस्से को ट्रिम कर लीजिए और छोटा-छोटा कैंची से काट लीजिए कुछ इस तरह से। देखिए, हमने केले के छिलके काट लिए हैं। मसालों में चौथाई चौथाई चम्मच नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया, दो हरी मिर्च और अदरक का टुकड़ा ले लीजिए। तड़के के लिए चौथाई चौथाई चम्मच मेथी, सौंफ, कलौंजी, जीरा, चुटकी भर हींग ले लीजिए। पैन में एक चमचा तेल गरम कीजिए और सभी तड़के के मसाले डाल करके भून लीजिए। तड़का क्रेकल होने पर हरी मिर्च और अदरक डालकर भूनिए। कटे हुए केले के छिलके डालिए और इन्हें थोड़ा मिलाइए। थोड़ा मिलाने के बाद मसाले डाल दीजिए और इनको अच्छी तरह से केले के छिलकों में मिला दीजिए। मसाले मिलने पर ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट पकाइए। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाएं, आधा चम्मच अमचूर पाउडर मिलाएं। हमारी KELE CHILKE KI SABJI तैयार है। तैयार सब्जी को डोंगे में निकालें और पूड़ी, पराठा, रोटी के साथ खाने का आनंद उठाएं। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।